हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करते हैं अम्ल वर्षा। यह N O two S O two N O S C O two आदि मुख्य वायु प्रदूषक हैं। नाइट्रोजन एवं सल्फर के ऑक्साइड, पेट्रोल, डीजल एवं अन्य जीवाश्म ईंधन के जलने की क्रिया में वियोजित होते हैं। ये गैसें पर्यावरण में उपस्थित जल वाष्प के साथ मिलकर पृथ्वी पर अम्ल के रूप में सल्फ्यूरिक अम्ल तथा नाइट्रिक अम्ल वापस आती हैं। इसको अम्ल वर्षा कहते हैं। आमतौर पर पर्यावरण में अम्लीयता 60 से 90 तक H two S O four तथा 30 से 40 तक एच एन ओ थ्री के कारण होती है। जीवाश्म ईंधन के जलने के फलस्वरूप एस ओ टू तथा एन ओ टू आदि गैसों की मात्रा अत्यधिक रूप से बढ़ जाती है, जिससे मानव व अन्य जीवों को हानि की संभावना बढ़ जाती है। अम्ल वर्षा के कारण स्टोन लेप्रोसी हो जाती है, मतलब जो प्राचीन भवन और मूर्तियां हैं वो गलने लगती हैं। लाइकेन पादप अम्ल वर्षा संकेतन के रूप में प्रयोग किए जाते हैं। अम्ल वर्षा से त्वचा रोग हो जाते हैं।